हेलो फ्रेंड्स, यूट्यूब पे आपने Home Tour के तो बहुत सारे वीडियो देखे होंगे, वो भी एक से एक बढ़कर कि देख के ही आंखें चकाचौंध रह जाए। पर क्यों ना आज एक मिडिल क्लास फैमिली का भी Home Tour देख लिया जाए। तो welcome to my home, स्वागत है आपका हमारे घर में। तो बस ये सिंपल सा एंट्रेंस है, दोनों दरवाजे हैं। पहले चलो ये बाहर का दरवाज़ा बंद कर लेते हैं, फिर आराम से आपको वीडियो दिखाते हैं। तो बस ये है हमारा होम। बस दरवाजे पे वही शुभ लाभ तो हम ज़रूर लगाते हैं, सबके घर में आपको देखना मिलेगा। ऊपर है मेरे मदर और फादर इन लॉ के फ़ोटो, ताकि उनका आशीर्वाद हमारे ऊपर सदा बना रहे। अब यहाँ पे ये सिर्फ प्लेन दीवार में मैंने ये ओम वाला स्टिकर लगाया था जो अमेज़न से ऑर्डर किया था। आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और ये थोड़ा बहुत मैंने डेकोरेट किया है। और यहाँ पे है मोहित का स्टडी टेबल, जो सिर्फ एग्ज़ाम के दिनों में यूज़ होता है, बाकी टाइम वो मेरे साथ बेडरूम में ही रहता है। और स्कूल और खेलना कूदना, बच्चे कहाँ एक जगह पे टिकते ही हैं। बस ये है हॉल सिंपल सा, उसमें है टीवी और नीचे है मोहित का बुक सेल्फ, और यहाँ वहाँ बैग रखता रहता है। बस ये पूरा समझो रूम उसने ले लिया है। और चलते हैं इससे सिंपली हमारे बेडरूम में। वो भी आपको सोबर सा मिलेगा, क्योंकि हमारे घर में सबको कुछ ज़्यादा यहाँ वहाँ नहीं पसंद है। जितना प्लेन हो, जितना सोबर, उतना ही बढ़िया लगता है। हाँ, ये मोहित को बर्थडे पे मेरी सिस्टर इन लॉ ने गिफ्ट दिया था, बहुत ही बढ़िया बनाया था, क्योंकि वो हैंड एंड क्राफ्ट बहुत अच्छा करते हैं। तो बस ये सिंपल सा है। इधर दो अलमारी है, अलमारी के ऊपर है ये छोटू सा मिनी पिगी बैंक जो मेरे बेटे का है। वो इतना बड़ा हो गया लेकिन उसको अभी भी ये पिगी बैंक और पैसे सेव करना बहुत अच्छा लगता है, तो ये अभी भी यूज़ करता है। बहुत ही बढ़िया है ना देखने में। तो चलो चलते हैं हमारा बेडरूम देखने। बहुत ही सिंपल है, जो शुरू होते ही ख़त्म हो जाएगा। और उधर हाँ नीचे ये रेड कलर का उसका स्टडी टेबल है जो यूज़ करता रहता है जब बेडरूम में रहता है। तो बस बेडरूम से एंट्रेंस में है बालकनी, जो काफ़ी बड़ी है और हम लोग काफ़ी टाइम स्पेंड करते हैं यहाँ पे। शाम को गर्मी की छुट्टियों में मस्त बैठ के कभी गोला खा लिया, कभी चाय पी ली। ठंडियों में चाय ज़्यादा अच्छी लगती है। और यहाँ से मस्त दिखता भी है पूरा मैदान है, हवा भी अच्छी आती है। अब welcome to my kitchen, जहाँ पे मोस्ट ऑफ टाइम मेरा जाता है। यहाँ पे मेरी वीडियो शूट होती रहती है। कुकिंग चैनल है तो बस मोस्ट ऑफ टाइम किचन में ही रहता है। और ये थोड़े बहुत स्नैक्स है जो होममेड बनाए हुए हैं, जो इवनिंग स्नैक्स के लिए हम यूज़ करते हैं। ये एरिया यहाँ पे मैं वीडियो शूट करती हूँ, इसलिए तब मैं मिक्सी को ऊपर रख देती हूँ। ये ड्रम में वही है खींचा पापड़, हमारे वेफर्स वगैरह सब पड़े रहते हैं, एनी टाइम यूज़ करना हो। ये एक्चुअली पहले प्लेटफॉर्म में क्रैक पड़ गए थे, तो मैंने वो ग्रीन वाला जो आजकल चल रहा है ना वॉलपेपर स्टिकी वाला, वो लगा दिया था। फिर अब वो भी पुराना हो गया, तो मैंने सोचा इतना इतने एरिया में वाइट कर देती हूँ। है ना जुगाड़ू आइडिया कि लुक भी अच्छा आ जाए और एकदम वीडियो भी अच्छी दिख जाए। और यहाँ पे थोड़ा बहुत सामान है जो डेली कुकिंग के मुझे वीडियोस वगैरह में यूज़ करना पड़ता है। बाकी सिंपल सा किचन है, जो ज़रूरत की चीज़ें हैं वही है। ये दरवाज़ा टूट चुका है तो प्लीज़ इसे अवॉइड कीजिएगा।
और ये है सिंपल सा, आराम से इजीली छोटा सा है पर इनफ है। ऊपर है थोड़ा स्टोरेज एरिया। अब चलते हैं पैसेज में। पैसेज में ही वहीं वहाँ पे वॉशिंग मशीन जिसमें एनी टाइम फ़ोन चार्ज होने के लिए पड़े रहते हैं सबके। और बस ये वॉशरूम वगैरह एरिया है। अब चलते हैं मेन जो सबको ये रूम पसंद आता है। ये बेड बहुत ही बढ़िया अच्छा है ना, एकदम मस्त लगा है। और ये है हमारा मंदिर। एकदम मॉर्निंग का टाइम यहाँ पे जब बैठते हैं ना हम लोग, बहुत सुकून सा मिलता है। ये जो डेकोरेशन है ये भी हमने, मैंने और मोहित ने साथ में मिलके उसने हेल्प करवाई थी। उसको ये सब बहुत अच्छा लगता है क्रिएटिव करना। तो बस ये है हमारा प्यारा सा मंदिर। तो एक शिवलिंग और शंख वगैरह रखे। आज ही अभी मैंने पूजा आरती की है क्योंकि मॉर्निंग का काम ख़त्म हुआ था, तो बस अभी मैंने आरती की, तो सोचा पहले वीडियो शूट कर लूँ, फिर किचन में लगते हैं खाना वगैरह बनाने के लिए। नीचे सब मेरा सामान पड़ा रहता है, जो भी इसके लिए एक्स्ट्रा दिया बत्ती घी वगैरह लगता है। अब ये देखते हैं कमरा जो बहुत बड़ा है। एक्चुअली ये दो कम रूम हो, उसके बदले हमने एक कॉमन बड़ा सा हॉल बना दिया था। यहाँ पे है मोहित के सारे अवार्ड्स वगैरह जो उसको गवर्नमेंट की तरफ से मिले थे जब वो कराटे जाता था। अभी ये तो स्विमिंग जाता है, ये स्विमिंग कॉस्ट्यूम है। आ, बस यहाँ पे हमारी बहुत यादें हैं क्योंकि अभी तो बड़ा हो गया है तो इतना नहीं खेलता। बाकी कोविड टाइम पे वो छोटा भी था तो हमने यहाँ पे बहुत टाइम स्पेंड किया है। टिकटॉक रील्स बनाना, वो अपने फ्रेंड्स को बुला के गेम भी खेलते थे, खो खो कबड्डी क्रिकेट सब यहाँ पे काफ़ी खेलते हैं। छोटे छोटे बच्चे चार पांच मिलके बहुत अच्छी गेम खेल लेते हैं। कोविड में बाहर तो जा नहीं सकते थे। और ये अगेन है दूसरी बालकनी। यहाँ पे मैंने ऐसे अपना पुराना दुपट्टा लगा के एकदम अच्छा सा माहौल बना दिया था ताकि पेड़ पौधों को ज़्यादा धूप भी ना मिले। यहाँ पे बस ये मीठा करी पत्ता है, तुलसी और ये फ्लावर का है जिसमें से मैं एक आध फ्लावर डेली मतलब मंदिर में चढ़ाने के लिए हो जाते हैं। और ये नारियल के छिलके मैंने देखे थे कि एकदम सुखा के ड्राई कर दो तो एक अच्छी खाद बन जाती है। और यह है एलोवेरा, सूख गया है बारिश में फिर से हरा भरा हो जाएगा। तो कैसा लगा आपको ये हमारा वीडियो, हमारा स्वीट सा होम? तीन जन के लिए तो मेरे ख्याल से बहुत अच्छा और बहुत बढ़िया है।
तो ये है हमारा छोटा सा स्वीट सा होम। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल से जुड़े रहिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.